एक कहावत है, घर फूटे जवार लूटे, यानी घर में जब फूट पड़ी तो सारी दुनिया जो है यहाँ पर उस फूट का मजा लेने के लिए, उस लड़ाई झगड़े से अपना फायदा निकलवाने के लिए तैयार दिखाई पड़ती है। फिलहाल कांग्रेस पार्टी की फूट, कांग्रेस पार्टी की तकरार से फायदा पूरी तरह विपक्षी दलों का होते हुए दिखाई पड़ रहा है। तभी असदुद्दीन ओवैसी जैसे नेता यहाँ पर कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी विपक्ष में खड़ी होने लायक नहीं है। नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ मेघा। भारतीय जनता पार्टी कहती है कांग्रेस मुक्त भारत बनाएंगे और लगता है कांग्रेस मुक्त भारत की शुरुआत होनी शुरू हो गई है, क्योंकि एक हार से राहुल गांधी का मनोबल पूरी तरह टूट चुका है और इस्तीफा देने पर राहुल गांधी पूरी तरह से उतारू दिखाई पड़ रहे हैं। राहुल गांधी के इस्तीफे को लेकर लगातार प्रदर्शन हो रहा है। कभी आंध्र प्रदेश के कांग्रेसी कार्यकर्ता प्रदर्शन करते हैं, कभी यहां पर प्रदर्शन होता है sachin pilot का ये कहकर कि अगर आपने इस्तीफा दे दिया तो मैं भी अपना पद छोड़ दूंगा। राहुल गांधी के इस्तीफे ने कांग्रेस की स्थिति काफी ज्यादा बिखराव वाली कर दी है, क्योंकि अगर इस्तीफे के फैसले पर वो अटल रहते हुए इस्तीफा दे देते हैं तो कांग्रेस पार्टी एक बार फिर से टकराव के साथ टूट सकती है। इन सबके बीच में कई तरह के सवाल यहाँ पर उठकर आते हैं और हम आपसे बात करेंगे भाई और बहन पर। जब भाई ये फैसला लेने जा रहा है कि मुझे नहीं बने रहना अध्यक्ष पद पर, जब भाई का मनोबल टूट चुका है तो बहन क्या कर रही है? बहन कह रही है ये सारा का सारा खेल है। सबसे पहले तो आपको बता दें, राजनीति के अखाड़े में सब कुछ जायज है, ऐसा राजनीति के विशेषज्ञ कहते हैं। पॉलिटिक्स के जो एक्सपर्ट हैं वो कहते हैं कि जिस तरह प्यार और जंग में सब कुछ जायज है तो राजनीति में भी सब कुछ जायज है और राजनीति के अखाड़े में कोई भाई कोई बहन नहीं होता, यहाँ सब आपके कॉम्पिटिटर हैं। तो ऐसा ही कंपटीशन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी में दिखाई पड़ रहा है। राहुल गांधी कहते हैं मैं अध्यक्ष पद पर नहीं बना रहूंगा और मेरी बहन प्रियंका भी इस कुर्सी पर नहीं बैठेगी, मेरी बहन प्रियंका भी अध्यक्ष पद की कमान नहीं संभालेगी। आखिर ऐसा क्यों? क्या बहन प्रियंका के आगे बढ़ने से भाई राहुल को दिक्कत है? जिस पद को राहुल गांधी बखूबी नहीं संभाल पाए, जिस पद को राहुल गांधी अच्छे तरीके से उसकी जिम्मेदारियों को अदा नहीं कर पाए, क्या बहन प्रियंका की काबिलियत से राहुल गांधी घबरा गए हैं? ये तमाम सवाल यहाँ उठते हैं। लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा कहती हैं प्रियंका कि ये सारा का सारा ये जो है खेल है। प्रियंका गांधी वाड्रा एक समय पर भाई के साथ होती हैं, एक समय पर भाई के फैसले के खिलाफ, लेकिन फिलहाल प्रियंका गांधी वाड्रा का पूरा फोकस है भाई राहुल की राजनीति पर। भाई राहुल से काफी ज्यादा खफा है प्रियंका गांधी वाड्रा। वजह है राहुल के इस्तीफे का फैसला। जिस तरीके से राहुल गांधी अपने फैसले को बदलने के लिए तैयार नहीं है, जिस तरीके से राहुल गांधी अपने फैसले पर लगातार अटल हैं, राहुल गांधी का ये फैसला अब प्रियंका गांधी वाड्रा को खलने लगा है। प्रियंका गांधी वाड्रा भी कह रही हैं, बस करो राहुल, खेल भारतीय जनता पार्टी का है और इस खेल से हमें बचना है। जाल भारतीय जनता पार्टी ने बिछाया है और इस जाल में फंसने से हमें खुद को भी बचाना है और अपनी पार्टी को भी। एक समय तक प्रियंका ने, जब राहुल 23 मई को अपनी मां सोनिया गांधी पर गए थे उनसे बात करने, अपने मन का बोझ हल्का करने, और जब राहुल गांधी ने मां सोनिया गांधी के समक्ष अपने इस्तीफे को लेकर दलील पेश की थी, तब मां सोनिया शांत थी, लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा ने राहुल गांधी के इस्तीफे को नामंजूर करने का फैसला अपनी मां को सुनाया। सोनिया गांधी ने इस पिछले फैसले को नामंजूर कर दिया। cwc की बैठक में यह मुद्दा फिर से उठा। छह घंटे तक cwc की मीटिंग हुई, जिसके बाद राहुल अपने इस्तीफे पर अड़े रहे और cwc की इस बैठक में मौजूद तमाम जो मेंबर थे उन्होंने राहुल गांधी के इस्तीफे को नामंजूर ही किया। इसके बाद प्रियंका गांधी वाड्रा जो हैं अब अपने पेशेंस खोती जा रही हैं और भाई राहुल की बचकानी हरकत वो अब बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रही। राहुल गांधी का बचकाना रवैया अब प्रियंका गांधी वाड्रा को खलने लगा है, क्योंकि ये वक्त ये वक्त अड़ने का, डटने का और जिद करने का नहीं है। ये वक्त है अपनी नाकामियों से सीखकर अब आगे कुछ करने का। 2022 में आपको बता दें उत्तर प्रदेश में चुनाव होने हैं और 2022 को लेकर ही प्रियंका गांधी वाड्रा यूपी की प्रभारी बनी थी। वो खुद ही कह चुकी थी कि मेरा फोकस उत्तर प्रदेश का चुनाव है जो 2022 में होने वाला है। तो 2022 के चुनाव जो यहाँ प्रियंका गांधी वाड्रा जिनकी तैयारी करने के माइंडसेट के साथ आई है, फिलहाल राहुल गांधी की जिद प्रियंका का डिस्ट्रैक्शन बनी हुई है और अब प्रियंका इस डिस्ट्रैक्शन को जरा भी बर्दाश्त करने के मिजाज में नहीं दिखाई पड़ रही। प्रियंका का गुस्सा उनके बयानों को लेकर जितनी जानकारी मिल रही है उसके आधार पर साफ दिखाई पड़ता है। देखना होगा प्रियंका जल्द से जल्द राहुल का फैसला बदलकर एक बार फिर से कब तक और किस फॉर्म के साथ राजनीति के अखाड़े में वापसी करती हैं। इस खास पेशकश में बस इतना ही। अब वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। दे दीजिए मुझे इजाजत। जुड़े रहिए हमारे साथ, रहिए अपडेटेड।